नमस्कार, पुनः स्वागत और अभिनंदन Srijan Navachar में। मैं अर्चना शुक्ला आज आपके समक्ष कक्षा चार की संस्कृत की पुस्तक sanskrit sudha का द्वितीय पाठ वाक्य प्रयोग प्रथमा को लेकर उपस्थित हुई हूँ। इस पाठ में भी हम देखेंगे शब्द रूप और धातु रूप के प्रथमा विभक्ति, एक वचन, द्विवचन और बहुवचन। और जहाँ लकार की बात करेंगे, धातु रूप की बात करेंगे, तो वहाँ में भी हम प्रथम पुरुष, एक वचन, दो वचन और बहुवचन को देखेंगे। यानी प्रथमा विभक्ति एक वचन, द्विवचन, बहुवचन हम देखेंगे और उधर हम देखेंगे लट लकार के प्रथम पुरुष का एक वचन, द्विवचन और बहुवचन, और साथ में अस्मद और युष्मद का प्रयोग। बात करते हैं छात्रः पठति। यहाँ प्रथमा विभक्ति एक वचन का ये रूप है, शब्द रूप है, और जैसे बालक चलता है यानी अकारांत पुल्लिंग शब्द है। छात्रः पठति यानी छात्र पढ़ता है, छात्रौ पठत, तो यहाँ पे द्विवचन है, छात्रौ पठत यानी दो छात्र पढ़ते हैं, छात्राः पठन्ति बहुत से छात्र पढ़ते हैं। अब ये पुल्लिंग, सारे पुल्लिंग शब्द हैं और उसके साथ आपका प्रथम पुरुष एक वचन यानी लट लकार का प्रथम पुरुष एक वचन, द्विवचन और बहुवचन का प्रयोग किया गया है। देखिए आपको एक लड़की दिख रही है, दो दिख रही है और यहाँ तीन से अधिक या तीन दिख रही हैं। तो ये हमारा क्या है, ये स्त्रीलिंग है। यहाँ हम लिंग को भी साथ पढ़ते हुए चल रहे हैं और अकारांत स्त्रीलिंग शब्द रूप है। बालिका प्रथमा विभक्ति एक वचन, बालिके प्रथमा विभक्ति द्विवचन, बालिकाः प्रथमा विभक्ति बहुवचन यहाँ प्रयोग किया गया है। और हमारा जो धातु रूप चल रहा है वो भी थर्ड पर्सन के लिए ही है। ये तो हसती, हसता और हसंती एक वचन, द्विवचन और बहुवचन प्रथम पुरुष, तो ये यहाँ पर दिखाया गया है। तो बालिका हसत यानी लड़की हंसती है, बालिके हसतः दो लड़कियां हंसती है, बालिकाः हसंती यानी बहुत सारी लड़कियां हंसती हैं। देखिए नपुंसक लिंग की बात हो रही है, पत्रम पतति, पत्रे पततः, पत्राणि पतन्ति। तो यहाँ पे पत्रम पतति यानी पत्ता गिरता है, पत्रे पततः दो पत्ते गिरते हैं, पत्राणि पतन्ति यानी बहुत सारे पत्ते गिरते हैं। जब त्वम की बात आएगी तो मध्यम पुरुष की बात आएगी, तो यहाँ पर हम त्वम पठसि लगाएंगे।
त्वं पठसि तुम पढ़ती हो। युवां पठता तुम दोनों पढ़ती हो। यूयं पठता तुम सब पढ़ती हो।
पुरुष का प्रयोग हम थर्ड पर्सन के लिए करते हैं, मध्यम पुरुष का प्रयोग हम सेकंड पर्सन के लिए करते हैं और उत्तम पुरुष का प्रयोग हम फर्स्ट पर्सन के लिए करते हैं, यानी अपने लिए करते हैं। अस्मत् का शब्द रूप आएगा यानी प्रथमा विभक्ति एक वचन, द्विवचन और बहुवचन। तो अहम आवाम, वयम। अब अहम के बाद जो लट लकार का आपका उत्तम पुरुष आएगा, यानी फ़र्स्ट पर्सन आएगा, जो हम कहते हैं हम सबसे उत्तम है, यानी अपने लिए जब बात हम करते हैं। अहम खादामि, मैं खाता हूँ। आवाम खादावा, हम दो खाते हैं। वयम खादामह, हम सब खाते हैं। ये लिखा है कि मौखिकम अभ्यासम कुरुत, अभ्यास पुस्तिकायाम च लिखत। मौखिक अभ्यास करना है और आपको अपनी कॉपी में यानी उत्तर पुस्तिका में लिखना है। यहाँ आपको लट लकार, प्रथम पुरुष, एक वचन, द्विवचन, बहुवचन, प्रथम पुरुष, मध्यम पुरुष, उत्तम पुरुष को बताया गया है। इसको लगातार अभ्यास करने से यानी निरंतर अभ्यास करने से आपको समझ में आने लगेगा। पश्यति पश्यतः पश्यन्ति, पश्यसि पश्यतः पश्यथ, पश्यामि पश्यावः पश्यामः, यानी ये लगेगा उत्तम पुरुष मैं के लिए, ये तुम के लिए और ये वह यह के लिए लगेगा। तो इस तरह से आप इसको देखिए। अब आगे क्या लिखा है कि उचित क्रिया पदानि चित्वा वाक्यान पूर्यते, यानी उचित जो पद है उसको देखते हुए आपको यहाँ पर लिखना है। अब वाक्य को कैसे आप पूरा करेंगे, एक करके दिखाया गया अहम खादामी। अहम के साथ क्या आता है? खादामी आता है, तो त्वम के साथ क्या आता है? तो लिखसी आएगा, ये ध्यान रखना है। तो अब पत्राणि, पत्राणि क्या है? हमारा नपुंसक लिंग है और पत्राणि यानी बहुवचन की बात कर रहा है तो पतंती आएगा। बालिके द्विवचन, बालिके पठता, तो यहाँ भी हमारा लकार में द्विवचन ही आएगा। अब तीसरा देखिए, बहुवचने परिवर्तित, आपको बहुवचन में परिवर्तित करना है। यथा जैसे एक करके दिखाया गया है कि पठति का पठंती होगा, तो उसी प्रकार लिखति का लिखंती, हसति का हसंती, खेलति का खेलंती। अब यहाँ पे आपका क्या है, लट लकार प्रथम पुरुष एक वचन से बहुवचन में परिवर्तित करना है। और यहाँ भी आपका पठामि पठावा पठामः है, तो ये क्या है आपका उत्तम पुरुष एक वचन है, तो उत्तम पुरुष के बहुवचन में आपको परिवर्तित करना है। चलामि चलामः, पिबामि पिबामः, खादामि खादामः। फिर एक नए अध्याय के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।